अस्सलाम वालेकुम बच्चों, welcome back to अपना टीचर यूट्यूब चैनल। मैं हूं आप लोगों की statistics टीचर Firza Wasim। इस वीडियो में आप लोग Probability का जो इवेंट का सेक्शन होता है, जहां चार इवेंट्स होते हैं, mutually, non mutually, independent and dependent, उसका रियल कॉन्सेप्ट और उसके फॉर्मूलाज कहाँ कहाँ लगते हैं, रियल लाइफ एग्जांपल से आप लोग समझोगे उसका मेन कॉन्सेप्ट, प्लस हम एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी कर देंगे। अच्छा, इस पूरे पार्ट को मैंने जो है पार्ट्स में डिवाइड किया है, यानी चंक्स में। ये जो वीडियो आएगी इसमें आप लोग इसका कॉन्सेप्ट और एक क्वेश्चन सीख लोगे। अगला जो पार्ट आएगा उसके अंदर आप लोग रियल लाइफ एग्जांपल पे बेस्ड क्वेश्चंस करोगे, जहां पर कंडीशनल प्रोबेबिलिटीज़ भी होंगी और बाकी म्यूचुअली नॉन म्यूचुअली भी लग रहा होगा, और हम कॉन्टीजेंसी टेबल के भी क्वेश्चंस सीखेंगे। तो इस सब के लिए अभी एग्जाम्स होने वाले हैं आप लोगों के, तो एग्जाम फोकस्ड ही सारी चीज़ें होंगी, तो प्लीज़ साथ रहना और इसको देखते रहना वीडियो को एंड तक, ठीक है। Let's start the video. तो बेटा आप लोगों के पास जो है चार इवेंट्स होते हैं टोटल Probability के अंदर। जब आप किसी इवेंट के अकर होने की बात करते हो, डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट रखते हैं। पहला इवेंट क्या है, mutually exclusive events होता है, जिसको हम डिसजॉइंट इवेंट भी बोलते हैं। दूसरा इसी का ऑल्टरनेटिव होता है नॉट म्यूचुअली, और एक होता है इंडिपेंडेंट और एक होता है डिपेंडेंट। पहले की बात करते हैं mutually exclusive events या डिसजॉइंट इवेंट्स। अब डिसजॉइंट इवेंट इसको क्यों बोला जाता है, इसका मेन कॉन्सेप्ट ये होता है कि भाई ऐसे इवेंट्स जहां पर एक वक्त में एक ही चीज़ आती हो, यानी एक ही चीज़ आए उसी वक्त में दूसरी चीज़ नहीं आ सकती। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल कि अगर आप, मैं आपको बोलूँ कि आप अभी चाय भी पी रहे हो, उसी के साथ आप जूस भी पी रहे हो, तो ये एक ऐसा इवेंट हो जाएगा कि जो एक वक्त में दोनों अकर नहीं हो सकता। या मैं अभी आप लोगों को क्या पढ़ा रही हूँ, स्टैट्स यहाँ पे खड़े होकर पढ़ा रही हूँ, इसी के साथ साथ मैं आप लोगों को मैथ्स नहीं पढ़ा सकती, या इंटर के बच्चों को मैं स्टैट्स पढ़ाऊंगी तो उसी वक्त में एक ऐसा इवेंट नहीं हो सकता कि उसी टाइम में मैं इंजीनियरिंग के बच्चों को सेकेंड ईयर या फर्स्ट ईयर की मैथ्स पढ़ा रही हूँ। तो अगर दो ऐसे इवेंट्स आपको बोलते हैं और उनमें कोई कॉमन पार्ट वो सेलेक्ट करने को भी बोलते हैं, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, कॉन्सेप्ट पे जाओगे और देखोगे यार ये कॉन्सेप्ट क्या बोल रहा है, किसका कॉन्सेप्ट बोलोगे, कौन सा इवेंट है, mutually exclusive events है, डिसजॉइंट इवेंट, क्योंकि ये दोनों चीज़ें तो एक साथ अकर हो ही नहीं सकती। तो अगर इसकी Probability मालूम करनी है तो वो हम किस तरह मालूम करेंगे, उसके लिए बेटा हमारे पास क्या मौजूद है, इसके फॉर्मूलाज मौजूद हैं। और क्राइटेरिया आपके पास क्या होता है कि पहले आप इसका कॉन्सेप्ट देखते हो कि भाई बोल क्या रहे हैं, दोनों एक साथ हो सकते हैं नहीं हो सकते, उस हिसाब से जज करते हो कि इन चारों इवेंट में से कौन सा इवेंट है, ठीक है। वो करने के बाद सेकंड स्टेप होता है आपका कि आप देखो कि इंटरसेक्शन और है एंड है, फिर यूनियन इंटरसेक्शन, अभी बताती हूँ मैं इसके बारे में।
देखो इसमें पहले क्या होता है, इन सब में कॉमन चीज़ होती है इंटरसेक्शन एंड यूनियन। तो देखो एक चीज़ मैं यहाँ पे आप लोगों को क्लियर कर देती हूँ, याद रखो जब भी एंड आता है ना तो एंड का मतलब आपके पास होता है ए एन डी एंड आई, या मैं इसका सिंबल लिख रही हूँ, एंड का मतलब आपके पास होता है इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, कॉमन पार्ट। सेट जो है हम सब पढ़ चुके हैं, तो कॉमन पार्ट आप उसमें से दोनों सेट्स में से निकाल के बता देते हो भाई ये कॉमन पार्ट था। लेकिन जब आपके पास क्या आ जाता है, और आ जाता है, ठीक है, ओ आर और, उर्दू में बोलो तो या, ये या तो ये, ऐसे करके आ जाता है, तो इसका मतलब आपका यूनियन का होता है। और यूनियन का मतलब बेसिकली वैसे आगे जो है प्लस का होता है और इंटरसेक्शन का मल्टीप्लाई कर देने का होता है। लेकिन बच्चे गलती क्या करते हैं कि वो इसको देखते हैं और ये लगा देते हैं, यानी डायरेक्ट यहीं पहुंच जाते हैं। नहीं, पहले क्या देखना है आपको कि भाई यूनियन इंटरसेक्शन बोल रहे हैं। खैर चलो ये वाली बातें तो हम क्वेश्चन में भी सीखेंगे। अब आ जाओ यहाँ पे, आ, देखो यहाँ पे क्या था, जब Mutually Exclusive Events हो और आपसे क्या कहा जाए Probability निकालो, दो इवेंट है ए और बी, Probability आपको निकालनी है इंटरसेक्शन की, यानी कॉमन पार्ट है। अगर उन्होंने एंड बोल दिया, आपने क्या लगाया इंटरसेक्शन, तो याद रखो हमेशा इसकी Probability क्या होती है, जीरो होती है। क्यों? क्योंकि जब Mutually Exclusive Events है, दो डिसजॉइंट है, आ नहीं सकते एक साथ, तो उनका कॉमन पार्ट ही नहीं निकलेगा। जब कॉमन पार्ट नहीं निकलेगा तो Probability जीरो, ठीक है। अच्छा जी, दूसरे पे आ जाओ। दूसरा क्या है यहाँ पे आपका यूनियन है, ठीक है। यूनियन का मतलब क्या होता है, वैसे भी सेट में करते तो किस तरह करते थे कि भाई जो जो कॉमन पार्ट्स हैं उनको भी एक एक दफ़ा लिख लेते थे और सबको यानी एक सेट बना के एक तरीके से वो एक यूनिवर्सल सेट टाइप का हो जाता था, ठीक है। तो सबको मिला के लिख देते। बट यहाँ पर क्या करना है आपको, यूनियन है तो यहाँ पे और का कॉन्सेप्ट आ जाएगा, ठीक है। और बल्कि और के कॉन्सेप्ट का आप ना भी देखो तो ये फॉर्मूला यहाँ पे याद रखो कि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव में जब यूनियन आता है तो आप क्या करते हो, probability of A plus probability of B, यानी फिर भी अभी कॉमन पार्ट नहीं है, यानी या तो इवेंट ए अगर होगा और इसका क्या मतलब है, इसका और प्लस का मतलब क्या होता है, मैंने अभी यहाँ बताया और होता है, या या तो इवेंट बी अगर होगा, यानी इसकी Probability. बात समझ में आई? अब देखो इसी तरह म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का ही अगर आ, की प्रोबेबिलिटीज हैं और आपके पास आ जाए यूनियन, ठीक है, और तीन इवेंट बोल दो, मतलब ए दो इवेंट तो ए और बी, तीसरा इवेंट सी को बोल दो, तो ये हो जाएगा आपके पास। और अगर यूनियन मालूम करने का बोला है तो ये आपके पास हो जाएगा probability of A plus probability of B plus probability of C. बात समझ में आ गई? अब आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी, अब है not mutually exclusive events. देखो जिस तरह इसकी बात करी थी इसका भी मैं बताती हूँ। Not mutually exclusive events इसके अगेंस्ट होते हैं। अब इसका मतलब क्या हुआ कि भाई एक एक वक्त में जैसे एक कंपनी है, वहाँ पे एक एक एम्प्लॉय है, वो एक वक्त में जो है वो ग्रेजुएट भी हो सकता है और वो मैरिड भी हो सकता है। सही बात है, यानी दो इवेंट्स एक ऐसा कॉन्सेप्ट दे रहे हैं कि भाई अगर एक बंदा ग्रेजुएट है तो ये भी हो सकता है कि वो वहाँ वो मैरिड भी हो, ठीक है, या वो अनमैरिड भी हो। इसी तरीके से वो वहाँ की कंपनी का सीईओ भी हो सकता है और वो एक हस्बैंड भी हो सकता है या फिर एक फादर भी है।
ठीक है, एक बंदा एक क्लर्क भी हो सकता है और एक उसी के साथ साथ वो एक दूसरा रोल भी प्ले कर सकता है। तो ये वाले इवेंट्स क्या हो गए आपके, not mutually exclusive events हो गए। इसका मतलब पहले कहाँ जाना है बेटा, कॉन्सेप्ट पे जाना है कि क्या ऐसा हो सकता है, यानी इन दोनों के होने के चांसेस हैं। तो अगर चांसेस हैं तो वो कौन से कॉन्सेप्ट की Probability है, not mutually exclusive की Probability है। बात समझ में आई? और आप इसको जॉइंट Probability भी बोल सकते हो। अच्छा, इसके जो फॉर्मूलाज की जब बात आती है तो यहाँ पर देखो जिस तरीके से यहाँ पे कॉमन पार्ट यहाँ जीरो हो जाता है, यहाँ कॉमन पार्ट जीरो नहीं होगा। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर जब आपके पास इंटरसेक्शन आएगा तो इसका फॉर्मूला होगा probability of A plus probability of B, यानी दोनों की प्रोबेबिलिटीज को पहले प्लस करके निकाल के अलग अलग प्लस करो और उसको माइनस कर दो किसके, किससे, उसके यूनियन के पार्ट से। ठीक है, अब ये देखो, ये तो ये वो बात हो गई कि हम हवा में ये सारी बातें कर रहे हैं। एक्चुअल कब पता चलता है जब आप क्वेश्चन इसके परफॉर्म करते हो। और जब आप इसका देखो यूनियन अगर आता है, ठीक है, पहले आपने देखा कॉन्सेप्ट देख लिया भाई किसका है, not mutually का, फिर आपने क्या देखा कि ये और है ये एंड है। अगर आपने देखा ये और है तो और के बाद क्या होगा, ये यूनियन होगा। जब यूनियन होगा तो कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, डायरेक्ट ये वाला फॉर्मूला लगाओगे। तो इस प्रोसेस के तहत चलना है आपको, वरना बच्चे क्या करते हैं यूनियन देखते हैं, ठीक है, समझ नहीं होती कि कौन सा इवेंट बोल रहे हैं, बोल ये वाला इवेंट होता है लेकिन वो क्या करते हैं इसका फॉर्मूला लगा देते हैं, दोनों को बस प्लस करके बता देते हैं। ऐसे नहीं करना आप लोगों को, ठीक है। तो देखो यहाँ मेजॉरिटी जो आता है ना, वैसे ही एक्सपीरियंस से मैं आपने बता रही हूँ कि यूनियन आता है ज़्यादातर, और करना क्या आता है, दोनों की प्रोबेबिलिटीज़ को प्लस करके कॉमन पार्ट से माइनस करना होता है, यानी इसके इंटरसेक्शन के। तो देखो इसको याद रखने का तरीका ऐसी है, अगर not mutually exclusive है, यहाँ पे आ जाता है क्या, इंटरसेक्शन, तो ये जो पार्ट है ना, ये जो पार्ट है, ये दोनों में, दोनों के फॉर्मूलाज में सेम रहेगा, लेकिन माइनस किससे हो जाएगा, इसके ऑल्टरनेटिव, जैसे यहाँ इंटरसेक्शन है, ये यहाँ पे यूनियन से हो जाएगा, यहाँ यूनियन है तो यहाँ इंटरसेक्शन से हो जाएगा। मेरे ख्याल से यहाँ तक कंप्लीट हो गया होगा। अब आ जाते हैं independent एंड dependent events पे। देखो जो डिपेंडेंट इवेंट होता है ना, ये dependent event and not mutually exclusive, ये मैं पहले ही क्लियर कर दूं कि इनके जो फॉर्मूलाज होते हैं यहाँ देख लो, ये और ये सेम होता है। फॉर्मूला जो होता है उसके अंदर कोई डिफरेंस नहीं होता, ठीक है, और कॉन्सेप्ट में भी इतना ज़्यादा नहीं होता। मतलब आप कॉन्सेप्ट किसका लेके चल रहे होते हो, not mutually exclusive का। तो ये मेन मेन पॉइंट्स हैं जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ, अपने पास लिखना है तो इसको लिख भी लो, नोट डाउन कर लो, ताकि जब क्वेश्चन करते हैं तो वहाँ पे खट खट करके आपके क्वेश्चन होते हैं। ये मैं बात पहले ही बता दूँ, अगर ये कॉन्सेप्ट आपके हल्के हैं तो समझ जाओ बहुत टाइम कंज्यूम हो जाएगा एक Probability का छोटा सा क्वेश्चन भी करना। बात क्लियर हो रही है? अच्छा जी, हम कहाँ पे थे? independent events कौन से होते हैं? ऐसे इवेंट्स जिसके होने या ना होने से एक दूसरे पे फ़र्क ना पड़े। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अभी आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, ठीक है, तो पेपर किसका है? आप लोगों का पेपर है, कुछ दिन बाद आप लोगों का पेपर होगा, बट मैं यहाँ, मैं एक टीचर के हैसियत से यहाँ पे पढ़ा रही हूँ, कोई मुझसे आप लोग पढ़ो या ना पढ़ो तो मेरे ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो वो जो इवेंट है वो क्या है? independent इवेंट है। सही बात है। अच्छा, रियल लाइफ में भी ले लो एग्जाम्पल, जैसे कि अगर कहीं पर किसी की डेथ हो जाती है तो क्या होता है, दो तीन दिन चार दिन बाद क्या होता है, लाइफ उसी आपके मामूल पे आ जाती है, यानी किसी की अर्निंग पे किसी की चीज़ों पे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो ऐसा इवेंट अगर आपको बोलते हैं तो वो क्या हो जाएगा, आपका इंडिपेंडेंट इवेंट जाएगा। हाँ, अगर कोई छोटा बच्चा है, अगर उसके फादर की डेथ हो जाती है तो वो जो इवेंट आपका कहलाता है वो किसका कहलाएगा कि भाई वो डिपेंडेंट होगा, क्यों? क्योंकि वो बच्चा अभी अपने फादर पे डिपेंडेंट है। अच्छा, ये बता क्यों मैं रही हूँ, क्योंकि जो आपके पास क्वेश्चंस आते हैं वो सारे रियल लाइफ एग्जांपल्स पे ही बेस्ड कर रहे होते हैं, तो चीज़ को ज़रा उस तरह से समझो ना तो आपकी ग्रिप अच्छी हो सकती है। अच्छा जी, dependent events पे आ जाओ। dependent events क्या होते हैं, देखो उसी का ऑल्टरनेटिव ले लो कि ऐसे इवेंट्स जहाँ पर आ, किसी के आने या ना आने से फ़र्क पड़ता है उस इवेंट पे। इसका मतलब क्या हुआ, अब छोटी सी एग्जांपल है, अगर मैं लेती हूँ पांच बच्चों को मैं बुलाऊं और उनका जो है उनकी मैं रेस लगवाऊँ, ठीक है, भागने की मैं रेस लगवाऊँ, तो और मैं क्या करूँ और बच्चे ऐड कर दूँ, तो क्या होगा उनके जीतने के, देखो मेन मकसद क्या है, यानी हम मैं जो Probability मालूम करूँगी किसकी मालूम करूँगी कि भाई मैं विनिंग की मालूम करूँगी ना कि कौन जीत रहा है, हम ये तो नहीं देख रहे कि कौन हार रहा है, हम इंटरेस्टेड किस में कि जीता कौन है। तो अगर मैं तीन चार बच्चे और ऐड कर दूंगी तो उन सबके जीतने के चांसेस कम हो जाएंगे, तो वो एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है, जितने ज़्यादा लोग अपनी एबिलिटीज़ लेके भाग रहे होंगे, ठीक है। और अगर मैं कम कर देती हूँ, कम करके मैंने दो या तीन बच्चे।